Hello dosto, आप सबका फिर से एक बार एक नए वीडियो में स्वागत है। सो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जो आप ऐसे टेबलेट के बारे में जानते हैं जो कि अगर जवान लड़के या फिर शादीशुदा पुरुष उस दवाई को खाते हैं तो लगभग 24 घंटे तक उनके शरीर के प्राइवेट पार्ट में उसमें बुलडोजर जैसा ऊर्जा और जोश बना रहता है और जोश की कमी महसूस नहीं होने देता है। तो दोस्तों, वो टेबलेट है और वो एक ऐसा दवाई है जो कि cialis tablet है। दोस्तों, आप लोगों ने cialis tablet के बारे में ज़रूर सुना होगा क्योंकि यह टेबलेट बहुत ज़्यादा पॉपुलर और ब्रांड जानी मानी टेबलेट है। तो बात करें cialis tablet की तो दोस्तों इसके अंदर वो दवाई होती है, वो होती है tadalafil और इसको लुपिन फार्मा कंपनी बनाती है। और इस टेबलेट के एक पत्ते में टोटल चार टेबलेट होते हैं। और साथ में इस वीडियो में हम जानेंगे कि जो cialis tablet है वो आखिरकार में है क्या, और साथ में ये भी बात करेंगे कि यह दवा आपके शरीर में जो है वो काम कैसे करती है और इस टेबलेट को पुरुष किन किन समस्याओं में उपयोग कर सकते हैं, इस टेबलेट को कैसे लेना है, कितना डोज लेना है, कितने दिनों तक लेना है और इस टेबलेट को लेने से क्या कुल साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं। तो भाई पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है, तो इसलिए वीडियो को पूरा देखना। और साथ ही अगर आपने हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करके अपना प्यार ज़रूर दिखाएं। दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे कि ये जो cialis tablet है यानी कि tadalafil tablet है, आखिरकार में ये टेबलेट काम कैसे करती है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जब भी कोई जवान लड़का या फिर शादीशुदा पुरुष इस टेबलेट को लेते हैं तो यह टेबलेट जो है पुरुषों के प्राइवेट पार्ट में जो ब्लड वेसल्स होती हैं उनको रिलैक्स कर देती हैं। अब जब ब्लड वेसल्स यानी कि खून की नलिकाएं रिलैक्स हो जाती हैं तो उनमें क्या होता है, ब्लड का फ्लो तेज़ी से होता है, जिससे उनके प्राइवेट पार्ट से जुड़ी हुई समस्या ठीक हो जाती है। दोस्तों अगर बात करें कि ये जो cialis tablet है ये इसका असर आपके शरीर में कितना घंटे तक रहता है, तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया यह एक ऐसा दवाई है जब भी आप इसका उपयोग करते हैं तो ये आपके शरीर में 24 घंटे तक असर बना रहता है। दोस्तों अब हम आगे फटाफट बात कर लेते हैं कि ये जो cialis tablet है यानी कि tadalafil tablet है, इसको आखिरकार आपको किस कंडीशन में उपयोग करना है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जिन पुरुषों के प्राइवेट पार्ट में कड़ापन नहीं आता है या फिर आता भी है तो वह बहुत कम समय के लिए आता है, जिसको हम लोग नपुंसकता कहते हैं। तो वहाँ पर जब आप इस दवाई को लेते हैं तो ये दवाई क्या करती है, फिजिकली आपके प्राइवेट पार्ट में ब्लड का फ्लो बढ़ाती है, जिससे भाई अच्छा खासा कड़ापन आता है और वो ज़्यादा देर तक बना रहता है। कई पुरुष बोलते हैं मैं फर्स्ट टाइम तो काम कर लेता हूँ, लेकिन सेकेंड टाइम पे मेरे प्राइवेट पार्ट में कड़ापन ही नहीं आता है। तो उन पुरुषों के लिए यह रामबाण दवाई है। वहाँ पर आप इस दवाई को ले सकते हैं तो सेकेंड टाइम भी आप मज़ा कर पाएंगे और थर्ड टाइम भी मज़ा कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है कि आप जो है काफ़ी आसानी से समझ गए होंगे। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि ये जो cialis tablet है यानी कि tadalafil tablet है, इसको पुरुषों को कैसे लेना है और कितना डोज लेना है, कितनी देर पहले इस दवाई को उपयोग करना है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जब भी आप अपने बीवी के पास या फिर अपने साथी के साथ बिस्तर पे जाएं तो उसे 30 मिनट पहले या फिर 45 मिनट पहले इस टैबलेट को एक गिलास पानी के साथ उपयोग करना है। बात करें इसके डोज के बारे में, तो अगर आप इस टैबलेट को रोज़ उपयोग करना चाहते हैं तो इसकी जो सबसे लोअर स्ट्रेंथ वाली टैबलेट आती है यानी कि सबसे कम एमजी वाली टैबलेट, और वो है ढाई मिलीग्राम और पाँच मिलीग्राम, वो आप इस टैबलेट को रेगुलर जो दिन में है एक बार उपयोग कर सकते हैं। अगर आप इस टैबलेट को महीने में एक या फिर दो बार उपयोग करते हैं तो वहाँ पर आप जो है दस एम जी या फिर बीस एम जी वाली टैबलेट वो आप ले सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं इस टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो भाई इस दवाई का साइड इफ़ेक्ट जैसे आपके चेहरे, गर्दन, नाक पर गर्माहट सी महसूस हो सकती है, या यह दवाई लेने के बाद इसके अलावा आपको सर में दर्द हो सकती है, बदन दर्द हो सकती है, आंखों से साफ दिखाई नहीं देना, धुंधला दिखाई देना, और इसके अलावा आपके पेट खराब हो सकते हैं। तो भाई ये सब इस टैबलेट के मोस्ट कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं। I hope दोस्तों तो आज के लिए इतना ही। तो दोस्तों आप लोगों ने cialis tablet के फ़ायदे और नुकसान के बारे में जाना, तो आप लोगों को यह वीडियो कैसी लगी? अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और न है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपके मन में किसी प्रकार के क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।